दोस्तों अपना ग्यान और बढ़ाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्ता के सबी बारों में मंगलबार की प्रकरती उग्र मानी जाती है। मंगलबार के दिन अगर तन से मन से हनुमान जी महराज की अराधना की जाए तो सारे कश्ट ततकाल दूर हो जाते हैं। मंगलबार को कल्यू का प्रतेक्ष देपता माना गया है। संकट से उभारने के लिए संकट मोचन हनुमान जी महराज को प्रसन करने के लिए कई उपाय बताए गए हैं और ऐसी मानिता भी है बीडियो ध्यान से देखना रात के समय जब शिरीराम जी बीश्राम करते हैं उस समय हनुमान जी महराज की पूजा पाट की जाए, उनसे प्र आपकी पुकार हर एक पुकार हनुमान जी महराज तक पहुंचती है बहां तक तत्काल पहुंचती है और हनुमान जी महराज अपने भक्तों की पुकार इस समय अबश्य सुनते हैं तो दिन की बज़य रात के समय हनुमान जी महराज की अराधना करना मंगल भार के दिन बहुत लापकारी साबित होता है तो ये गुप्त जानकारी इसलिए बता रहा हूं ताकि ये जानकारी आपको आगे काम आए शास्तरों में हनुमान जी के पूजा पार्ट करने के बहुत सारे नियम बताए गए हैं जिनको ध्यान में रख करके अगर पूजा पार्ट की जाए तो संयम एबंग नियम बताऊंगा देखिए ये जो संसार चल रहा है ये संयम एबंग नियम पर आधारित है जैसे कि सूरज का एक निश्चित नियम होता है कि इतने बज़े उदय हो जाना है उसी प्रिकार चांद का भी एक निश्चित नियम होता है कि इतने बज़े उदय हो में देखा जाये तो लक्षमन रेखा एक रेखा नहीं थी एक पिरकार की मर्यादा थी माता सीता ने मर्यादा का उलंगन किया तो आपने भी देखा होगा अगर आप नियम का उलंगन करते हैं नियम का पालन नहीं करते हैं तो आगे चलकर वो हमें नुकसान दहे साबित होता ह तो चलिए आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को मंगलबार के दिन हमें कौन से नियम का पालन करना चाहिए और कौन से नियम हमें धारन करने चाहिए साथ ही मंगलबार के दिन किये जाने बाले उपाय भी बताऊंगा जिससे आपके जीवन में चल रही सारी बाधाएं ततकाल समाप्थ हो जाएंगी दोस्तो अगर आप भी भगबान शेरी राम के सचे भक्त हैं तो कमेंट बॉक्स में जै शेरी राम जै हनुमान जरूर लिखना देखिए हमारे धर्म शास्त्र कहते हैं मर्यादा पुरुशोतम भगबान राम के परंभक्त हनुमान जी महराज ने सदा ब्रहमचारी का पालन किया है और अपने जीवन में ब्रहमचारी का पालन करते हुए संपूर्ण जीवन ब्यत्तित कर रहे हैं इसलिए जो भी हनुमान जी महराज का पूजन करते हैं उसे ब्रहमचारी का पालन जरूर करना चाहिए यहां तक की विबाहित जो लोग हैं अगर हनुमान जी महराज को मानते हैं मंगलबार के दिन हनुमान जी महराज की पूजा पार्ट करते हैं तो उसे ब्रहमचारी का प प्रतेक्ष देख चुके हैं, कई लोगों के साथ में ऐसा होता है, हनुमान जी की अगर आप पूजा पाट करते हैं, तो नियमित रूप से आपको करना है, आपको मासाहर है या फिर शराब है, इनका सेबन करते हैं, तो मंगलबार के दिन ध्यान रखना, मासाहर और शराब का सेबन कतापी नहीं करना है, आपने हनुमान जी महराज का ब्रत काफी लंबे समय से रखा है, और ब्रत का उध्यापन कर दिया है, और मासाहर या फिर शराब का सेबन करते हैं, तो ऐसा मत करना, शास्त्रों में इस बात का उल्लेक मिलता है, जो ब्यक्ति हनुमान जी की पू है सतरक हो जाना और भविष्य में इन गलतियों को करने से बचना है ताकि आपकी बरबादी ना हो आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी ना हो दोस्त और इसके बाद हनुमान जी को बाल भ्रह्मचारी माना जाता है उन्होंने कभी भी विभा नहीं किया इसलिए महिलाओ को बिशेश करके कुछ नियम का पालन करना चाहिए क्योंकि बहुत सी जो महिलाए है हनुमान जी महराज की मूर्ति को छू लेती है हनुमान जी महराज की कभी भी मूर्ति को छूना नहीं चाहिए अगर कोई महिला हनुमान जी महराज की मूर्ति को छू लेती है तो मैं इनक परिबार में जो लोग मंगल हनुमान जी महराज को मानते हैं। ऐसी माता बहनों को कह देना कि कभी भी भूलकर के हनुमान जी महराज की मूर्ती को इसपर्श नहीं करें। वो आ जाती है। दोस्तो चलिए इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने का प्रियास करूँगा कि मंगलबार के दिन हमें क्या नहीं करना चाहिए। आप मैंसे अधिकतर लोग मंगलबार के दिन गलत चीजों को खरीदते हैं। अगर आप लोगा खरीदना चाहिए। अगर आप लोगा खरीदना चाहते हैं तो मंगलबार की बज़े दूसरे दिन खरीद सकते हैं। शनिबार को खरीदे लेकिन मंगलबार के दिन लोगा नहीं खरीदना चाहिए। ऐसा करने से जातक को आर्थिक समस्या का सामना करना पड़ सकता है। अब ऐसा क्यों? क्योंकि मंगल और शनि ये दोनों एक दूसरे के घोर शत्रू हैं। ये खरीद करके नहीं लाना चाहिए। साथ ही किसी को काच का सामान उपहार में मंगलबार के दिन नहीं देना चाहिए। खरीते हैं ये फिर इस दिन भूमी खरीते हैं। तो ऐसे ब्यक्ति को आजीबन मंगल दोश लगता है। ऐसे ब्यक्ति को हमेशा चरम संबंदी बीमारी होती है। और अगर मंगलबार की दिन कोई भी ब्यक्ति पान खाकर के जमीन पर थूकता है। अर्थात इस धर्ती माता पर थूकते हैं। तो ऐसे ब्यक्ति को भेंकर मंगल दोश लगता है। ऐसे ब्यक्ति का जीबन फिर नरक जैसा बीटता है। मैं आप सबी दर्शकों को इसलिए अच्छी अच्छी जानकारी बता रहा हूँ ताकि आप जो है सतर्क हो जाए। और नियम का पालन करना चाहिए इस दिन शिरिंगार से जुड़ी कोई विबस्तू घर में खरीद करके नहीं लाना चाहिए इससे बैबाहिक जीबन में बहुती ज़्यादा खटास पैदा होने लगती है शिरिंगार का सामान खरीदना है तो शुकुरबार या फिर सोंबार के दिन ख़दित सकते हैं और मंगलबार के दिन दूत को चंदरमा का कारक माना जाता है तो मंगल और चंदर एक दूसरे के घोर शत्रू है इसलिए मंगलबार को दूत से बनी मिठाईयों का प्रियोग मत करना आप चाहें तो हनुमान जी महराज को चड़ा सकते हैं लेकिन मंगलबार के दिन किये जाने बाले उपाय बता रहा हूँ, जिस उपाय से आपकी अध्यात्मिक उन्नती होगी, आपके कर्ज का भार उतरेगा, आपके जीवन में चल रहा आर्थिक संकट दूर होगा, भगबान आपको धनबान बनाएगा, तो मंगलबार को अगर कोई भी ब थोड़ा सा भी रिन मंगलबार के दिन चुकाते हैं, तो हनुमान जी महराज के किरपा से किसी ना किसी माध्यम से आपको धन प्राप्त हो ही जाएगा, और रिन चुकाने में समर्थ बान बन जाएगे, ऐसा माना जाता है कि मंगलबार के दिन रिन चुकाने से फिर जिन्द बार तक करते हैं तो इस उपाय से भयंकर से भयंकर कश्ट संकट एबंग चर्मरोक संबन्दित बीमारी ततकाल समाप्थ हो जाती है ये धरम संबन्दित शास्तरों में लिखा है मैं आप लोगों को सही जानकारी बताता हूँ सही दिशा दिखाता हूँ ताकि आप सभी स्क्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाईएगा यदी बहते हुए पानी में अगर मंगलभार के दिन तिल और गुर से बनी रियोडी प्रभाहित करिए फिर धान प्रभाहित करिए या फिर मसूर की जो दाल है अगर आप किसी को दान करते हैं तो ततकाल आपकी समस्या ख बस्तिर दान कर देना कोई विशेश कामना हो तो वो विशेश कामना की पूर्ती होती है मंगलभार के दिन लाल बस्तिर लाल फल लाल फूल लाल चंदन लाल रंकी मिठाई हनुमान जी महराज को चड़ाने से मन चाही कामना की पूर्ती होती है ये धरम लिखित शास्त्रों और ध्यान से सुनना, अभी तक बीडियो को लाइक नहीं किया है, तो बीडियो को लाइक जरूर करना, और जो व्यक्ति जैज शृरी राम नहीं लिखेगा, मैं बिलकुल ही कहना चाहूंगा, ऐसे व्यक्ति सच्चे हिंदू नहीं है, क्योंकि सच्चे हिंदू हमेशा भगव राम को मानते हैं, हनुमान जी महराज को मानते हैं और उन्हें प्यार करते हैं, धरम धोजा क्योंकि हनुमान जी महराज के ही हातों में है, हनुमान जी महराज ही हिंदू की धरम धोजा अपने हातों में धारंड किये हुए हैं, तो मंगलबार के दिन अगर मंदिर में कोई भी ब्यक्ति जाकर के द्वजा चड़ाते हैं तो ऐसी ब्यक्ति की आर्थिक समर्दी बिलकुल ही जैसे की आर्थिक समर्दी होती है और आर्थिक कष्ट जैसे की पैसो के कष्ट होते हैं तो ये पैसो के कष्ट को दूर करते हैं पांच मंगलबार तक आपको किसी भी हनुमान मंदिर में जाकर के राम लिखीते दोजा को आपको चला देना है। आपकी आर्थिक परिशानी ततकाल दूर हो जाएगी। कोड कचारी का मामला चल रहा है, वो भी दूर हो जाता है। मंगलबार के दिन यदि आप बजरंग बा है और ये पार्ट कम से कम आप 21 दिन तक करते हैं तो फिर ये सोने पे सुहागा है। कैसा भी बड़ा तंत्रिक आपके उपर तंत्रिक रिया कर रहे हैं, उन्हें छटी का दूर ये याद दिला देंगे। जो ब्यक्ति बंदरों की सिभा करता है, उन्हें केले खिलाता है, म उनके सपनों में आ जाते हैं और आपके घर तक आ जाते हैं, आपको धन दौलत से माला माल कर देते हैं, आपको सिद्धी की भी प्राप्ति हो सकती है। प्रुमान बाहू का पार्ट करते हुए कम सिकम 21 से 26 पार्ट जरूर करने चाहिए, 21 पार्ट उत्तम माने गए हैं, ये पार्ट करने के बाद उस जल को जो लोग पीड़े थें उसे पिला देना, बिलकुल ही उसकी जो शारिरिक पीड़ा है कैसे भी परिशानी हो बहुत दर लगता है, तो मंगलबार के दिन हनुमान जी महराज के जो दाहिने पैर का सिंदूर होता है, दाहिनी बुजा का जो सिंदूर होता है, वो बिलकुल ही आप तिलक करें, अपने मस्तक पर लगाएं, भूत प्रित बाधा आपको कदापी नहीं सताएगी, नजदीक में लोग हरे सब पीरा, जपति निरंगतर हनुमत बीरा, ये चौपाई पढ़ेंगे तो ततकाल भूद बहां से भाग जाएंगी, आने की कोशिश करेंगे तो जल भी जाएंगी, क्योंकि तुलसिदास ने स्वयम इसे बताया है, और हनुमान जी के प्रितिमा के सामने बैठ कर कि मंगलबार को हनुमान चालिसा का कोई विव्यक्ति पार्ट करता है, तो कुंडली में किसी भी प्रिकार का मंगल दोश हो, मंगल दोश समाप्त हो जाता है, क्योंकि मंगल देप के समान हनुमान जी महराच माने गए हैं, और हनुमान जी महराच सभी प्रिकार के आपको मं पाय बताया हूँ, सैयम एबंग नियम मंगलबार के दिन किये जाने बाले मैं आप लोगों को बताया हूँ, तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, सच्चे दिल से कमेंड बॉक्स में लिखें जै शिरी राम जै हनुमान